इस आप भाही के हवाले से साली चीज़ा आपको पता हैं जो मुझे पता है वो यह है कि मेरी कल बाध हुई थी उनसे वो इरान पहुँच चुके लात अला उनका सफ़र आसान करें और आप सब लोग उनके सफ़र के लिए दुआ करें उनका हज कबूल हो इसके लिए भी दु सब्सक्राइब तो हलो दोस्तों माशला दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि यह अभी अपने वीडियो देगा यह अयूब भाई थे हैं यूब भाई दोस्तों श्यापाई के एकदम खास दोस्ते श्यापाई के क्लोस थे यह श्यापाई को अलम्दलिल्ला पाकस्तान के बॉर्ड तलग छोड़ने पहुचे थे और दोस्तों आपको वीडियो में दिख रहा है कि जो अजन्ता टीवी के ओनर है दोस्तों आरे भाई इन्होंने जब इनका इक नियूज बता रहे हैं श्यापाई अगर इरान में होते तो उनका कोई फोटो या वीडियो होता तो दोस्तों आपको मैं बता दूं कि श्यापाई का दोस्तों अभी इरान का कोई फोटो कोई वीडियो नहीं आया है सामने क्योंकि वहां नेटवर्क के वज़े से कोई फोटो अपलोड नहीं उपा रहा है लेकिन बहुत जल्द बहुत ही कुछ घंटों में दोस्तों या कुछ दिनों में शेया पाई की एरान की अपडेट भी सामने निकल कर आ जाएगी अलहम्दलिल्ला इन्होंने बताया है कि शेया पाई ने अपने एरान के सफर को 30-35 किलो मीटर के सफर को रवाना कर चुके हैं और अलहम्दलिल्ला शेया पाई एक्दम तंदरोस तो और खेर और आफियस हैं ये दोस्तों अयूब भाई शेया पाई के साथ ही आफवेकट स्कूल में रहा करते थे ये दिली में रहते हैं दोस्तों लेकिन ये शेया पाई के साथ आफवेकट स्कूल में रहते थे Post ये पाकस्तान के बॉर्डर तक भी आया थे इन्होंने खुद इंटर्वियू के इन्टर्वी में बताया है पेस के अज में मुकंबल होंगे तो दोस्तों हम आपको पूरी रियल अपडेट देंगे तो आप कहीं न जाएं और हमारे चैनल से जुड़ जाएं जुड़ने के लिए दोस्तों नीचे दिएगा लाल रंग के सबस्क्राइब पूटन को दबा के बैल आइकन प्रेस कर दें मिलते हैं शेया पाई के अगले बिग अपडेट के साथ